Welcome back everyone, this is Mayank Kothari. Video खत्म होने के जस्ट बाद आपको सबसे पहले जो काम करना है वो ये है कि सर कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझे ये बताना है कि दिन के कौन से टाइम में हमने रिवीजन लेक्चर्स अपलोड करने चाहिए। सुबह का टाइम, दोपहर का टाइम, शाम का टाइम, रात का टाइम, और टाइम का भी आसपास लिख दो कि पाँच छः बजे, नौ बजे, बारह बजे, क्या टाइम पे होना चाहिए। मैं ये जानना चाहता हूँ कि आप लोगों के लिए जो ये चीज़ आ रही है वो आपके टाइम के हिसाब से सेट हो जाए, तो इससे बेहतर और क्या ही हो सकता है। ठीक है, पहली चीज़। दूसरी चीज़ सर, मेन कॉन्सेप्ट पे, मेन मुद्दे पे आते हैं। A F M two sixty three important questions का पूरा रिवीजन, पूरे चैप्टर्स का प्रैक्टिकल क्वेश्चंस का रिवीजन हम लेंगे, रिवीजन लेंगे। कल से रिवीजन लेक्चर्स हम अपलोड करेंगे। कल से जो अपलोड करेंगे उसका शेड्यूल मैं अभी आपको बताऊंगा। उसके पहले आपके पास में ये क्वेश्चंस की लिस्ट होनी चाहिए। ठीक है, इस लिस्ट को पुरानी भी मैंने थोड़े टाइम पहले भी ये लिस्ट रिलीज़ करी थी, पर उसके बाद जब मैं अभी क्वेश्चंस करा रहा हूँ तो छोटे मोटे एरर्स है, छोटे मोटे मतलब दो तीन एरर्स निकले हैं, वो मैंने ठीक करे, और एक जगह पे एक फिगर नहीं थी तो वो डाल दी, और एक क्वेश्चन मैंने रिप्लेस करा है। तो ज़्यादा नहीं है। अगर आप पहली बार इस्तेमाल कर रहे हो तो go with the updated list, you will get that updated list in the Telegram channel A F M two sixty three important questions search करना। पोर्टफोलियो मैनेजमेंट तक तो ये लिस्ट अपडेटेड है, पर उसके बाद अगर होती है तो वापस से मैं अपडेट कर दूंगा टेलीग्राम चैनल में। That's why you have to stay connected. उसके बाद देखना सर हम क्या क्या कवर करने वाले हैं, इस तरीके से कवर करेंगे। इसके अंदर मैं दो थ्योरी के चैप्टर छोड़ दिया, स्टार्टअप फाइनेंस और सिक्योरिटाइजेशन, वो आपको करना है। अगर आपको नहीं भी करना होगा तो प्लीज़ फास्ट ट्रैक के लेक्चर्स जो है मेरे थोड़ा थोड़ा डिटेल में, रेगुलर जितना भी नहीं, वो यूट्यूब पे ऑलरेडी अवेलेबल है हिंदी और इंग्लिश दोनों में, तो टाइम अगर है तो ज़रूर करिए। इसके अलावा इन सब चैप्टर्स की भी थ्योरी वाला पार्ट हमने नहीं कवर करा है, प्रैक्टिकल क्वेश्चंस, ठीक है, ओनली। शेड्यूल क्या रहेगा सर, सीक्वेंस क्या रहेगा, इसी सीक्वेंस में हम अपलोड करेंगे क्योंकि सब कुछ लिंक्ड है सर पुराने चैप्टर से। मतलब अगर फॉरेक्स बोलोगे तो मैं बिना ये वाले चैप्टर्स करे नहीं कर सकता, क्योंकि इसमें मैंने कुछ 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 चीज़ें पढ़ाई हुई है। ठीक है, अब आगे आते हैं और मेन मुद्दे की बात करते हैं। हाँ, जो पहली बार ये लिस्ट देख रहे हैं प्लीज़ ध्यान दें कि कॉन्सेप्ट्स की भी आगे लिस्ट दी है इस पर्टिकुलर पीडीएफ में, तो हर क्वेश्चन कौन से कॉन्सेप्ट पे बेस्ड है ये भी आपको मिल जाएगा, ताकि आप मेन कॉन्सेप्ट्स पे फोकस कर सकें। ठीक है, अब बात करते हैं सर सिर्फ शेड्यूल की, जो मेन चीज़ है इस वीडियो की जिसका आपको इंतज़ार था। बेसिक्स एंड रिस्क मैनेजमेंट, कल सबसे पहले ये लेक्चर हम अपलोड करेंगे, तकरीबन दो घंटे पैंतालीस मिनट का ये लेक्चर रहेगा, और मुझे पता है अस्सी परसेंट लोग इस लेक्चर को छोड़ने की कोशिश करेंगे। रिस्क मैनेजमेंट को छोड़ दो पर बेसिक्स को मत छोड़ो, मैं आपको ये बोल रहा हूँ। रिस्क मैनेजमेंट एग्जाम में भी पूछा जाएगा, चार मार्क का कन्फर्म है या आठ मार्क का कन्फर्म है, वो आपकी मर्जी। बाकी बेसिक्स बहुत ज़्यादा ज़रूरी है सर। बेसिक्स में time value of money cover करा गया हुआ है, standard deviation, return, portfolio standard deviation, portfolio return, correlation, ये भी कवर करा गया हुआ है, जो पोर्टफोलियो में बाद में मैंने कवर नहीं करा स्टार्टिंग करने के पहले, ये मैंने बताया भी है पोर्टफोलियो में। तो प्लीज़ मेक श्योर कि बेसिक्स छोड़ो ना। अगर इतने घंटे देने का आप डिसाइड कर रहे हो तो दो घंटे से कुछ नहीं जाएगा, वन पॉइंट फाइव की स्पीड पे देख लो, दो की स्पीड पे देख लो, पर देखो ज़रूर, हाथ जोड़ के विनती है आपसे। ये ट्वेंटी सितंबर को अपलोड हो जाएगा, यानी कि कल। कैपिटल बजटिंग उसके बाद अगले दिन तकरीबन चार घंटे का है ये लेक्चर, पूरा कैपिटल बजटिंग उसमें आ गया, हर कॉन्सेप्ट आ गया और अच्छे से समझाया हुआ है। ठीक है, अगर और कम टाइम में करना होता तो फिर और भी कर सकते थे, पर जाने दो। सिक्योरिटी एनालिसिस आपका एक घंटे में कवर हो जाता है, तीन ही क्वेश्चन है, पर बहुत अच्छे से तीनों क्वेश्चन कवर करे हुए हैं। अगर आपको नहीं भी आता कुछ भी तो you can go with this practical questions, तीन क्वेश्चन, ठीक है। उसके बाद में ध्यान देना, सॉरी कहाँ गया, हाँ <clears throat> उसके बाद में सिक्योरिटी वैल्यूएशन आएगा सर। सिक्योरिटी वैल्यूएशन चौथा लेक्चर रहेगा अपना, सात घंटे तीस मिनट का लेक्चर है ये, मैं यहाँ का, हाँ सात घंटे तीस मिनट का है। आपको बड़ा लग सकता है, बहुत कुछ कवर करा हुआ है, छोटे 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 कॉन्सेप्ट्स भी पढ़ाए गए हुए हैं। क्योंकि यहाँ से स्टार्ट करा था तो अब मुझे स्पीड समझ में आई है कि क्या रखनी चाहिए, तो आपको सिक्योरिटी वैल्यूएशन से थोड़ा स्पीड बढ़ते हुए नजर आएगी। कभी भी किसी भी चीज़ में रेगुलर बैच करो, फास्ट ट्रैक करो या ऐसी लिस्ट रिविजन लेक्चर्स करो, स्टार्टिंग में स्पीड कम होती है, फिर आपको भी लिंक बैठने लग जाती है तो आपकी स्पीड बैठती है, ठीक है। अब इसके बाद पोर्टफोलियो मैनेजमेंट, यहाँ से मैंने देखो, आपने देखा होगा अंदाज़ा टाइम लिया है। सिक्योरिटी वैल्यूएशन तक तो एग्जैक्ट टाइम मेरे को पता है, इसलिए मैंने एग्जैक्ट लिख दिया। पोर्टफोलियो मैनेजमेंट भी आधा कवर हो चुका है, उसके बाद का ही बाकी है सिर्फ, वहाँ तक तो मैं कल से ही अपलोड करना चालू कर दूंगा। पोर्टफोलियो मैनेजमेंट आएगा सितंबर 24 को, तकरीबन छः घंटे के आसपास रहेगा। तो जो सारे नीचे के हैं आर से ये एक्सपेक्टेड या अप्रॉक्सीमेट है, रियल में ये बदल जाएंगे। छः का सात हो सकता है, छः का पाँच भी हो सकता है। उसके बाद म्यूचुअल फंड आएगा, हर एक दिन एक वीडियो आएगा। म्यूचुअल फंड के बाद डेरिवेटिव्स, डेरिवेटिव्स के बाद आईआरआरएम, आईआरआरएम के बाद फॉरेक्स, फॉरेक्स के बाद आईएफएम, आईएफएम यानी इंटरनेशनल फाइनेंशियल मैनेजमेंट, उसके बाद बिजनेस वैल्यूएशन और फिर मर्जर्स एंड एक्विजिशन अक्टूबर फर्स्ट को। कभी कुछ हुआ, तबीयत थोड़ी सी ख़राब हुई, गला बैठा या थक गया, तो एक आध दो दिन का ब्रेक आ सकता है, उसके लिए पहले से ही माफ़ी, ठीक है। तो ये एक अक्टूबर का मान के चलो पाँच अक्टूबर हो सकता है। अब ये टोटल आवर्स कितने हो रहे हैं सर, अंदाज़ा बता देता हूँ मैं, अंदाज़ा ये 55 आवर्स हो रहे हैं। अब आप डिवाइड कर लो, 55 के आसपास ही रहने वाला है एक्चुअल कंटेंट, आखिरी में पता चलेगा, इसलिए एग्जैक्ट मेरे को अभी नहीं पता। आपको क्या क्या चीज़ों की ज़रूरत लगेगी सर, इतना कर लिया तो वैसे भी बहुत कुछ है। इसके अलावा आपको फार्मूला बुक की ज़रूरत पड़ेगी, उसका पीडीएफ मैं अपडेट करूँगा, पर अभी मैं उसको इस्तेमाल कर रहा हूँ, छोटा छोटा अपडेट भी कर रहा हूँ, तो वो फार्मूला बुक मैं आपको दूंगा पूरे एक अक्टूबर दो अक्टूबर के बाद में। हर लेक्चर के नीचे में सर आप हर कम हर वीडियो के नीचे में आप डाउट्स पूछ सकते हैं, और नहीं तो टेलीग्राम में भी पूछ सकते हैं अगर फ़ोटोज़ वगैरह भेजना है तो। पर हर लेक्चर के नीचे अगर आपका कमेंट दिखेगा मुझे कि इसमें इम्प्रूवमेंट क्या करना चाहिए, क्या अच्छा लगा, आगे क्या कर सकते हैं, तो इससे बेहतर फ़ीस मेरे लिए और कुछ नहीं होगी। सो, मैं जो आप लोगों से एक्सपेक्ट कर रहा हूँ इन सब चीज़ों के बाद में वो है सर कि आप कमेंट में मेरे को बताओ कैसा लगा, अच्छा बुरा, फीडबैक दो, बुरा है तो और भी अच्छे से बताओ ताकि अगली बार वो चीज़ इंप्रूव की जा सके। पर कवर अप आपका सब कुछ हो रहा है और आपसे रिस्पॉन्स जो है ना वो नीडेड है।
सो आपसे बस इतनी ही हेल्प चाहिए कि जब ज़रूरत हो आप रिस्पॉन्ड देते, रिस्पॉन्ड करते जाएं। कुछ अपडेट रहा तो मैं टेलीग्राम चैनल में दूंगा, इसमें कुछ बदलाव आया तो वो टेलीग्राम पे अपडेट करूंगा, इंस्टाग्राम पे भी अपडेट करूंगा। Wherever you want to stay connected you can. All the best for the revision lectures. If you want something else just comment. Bye bye.